Hello everyone, Jeff है कि आज हम त्यार करेंगे Memo of Party क्यों Memo of Party भी आप कोई भी consumer case file करते है चाहिए State का file करते है चाहिए जुश्री consumer code का file करते है चाहिए NCDRC का Synod में ही Memo of Party बहुत important है तो जिसके भीना code को यह नहीं बज़ता है कि क्या मामला है अब Memo of Party में जैसे कि आपको अपनी डिटेल लानी है में दूसरी पार्ट ही की डिटेल लानी है ठीक है और उपर क्या लिखना है जिब heading होती है before the National Consumer Redational Commission जैसे कि यह New Delhi में होता ही है कई और नहीं है यह सिरस New Delhi में ही है तो यह New Delhi ही लिखा जाएगा यहां तक भी पक्का ही है रिविजिन पेटिशन नमबर लिखना होगा फिर 2023 अभी जा ओर पास हुआ कि दिन हुआ यह लिखना है ठीक है अब जैसे कि हमने दिल्ली वैसे ही लिख दिया यह पर यहां आपको यह लिखना है कुछ भी लिखना है आपको यह ब्लैंक ठोड़ यह आपको ब्लैंक दिनी छोड़ना जिस भी स्टेट द्वारा हुआ है उसका नाम यहां लिख देना है ठीक है फिर स्टेट कंजूमरी डैसल कमिशन एट न्यू दिली लिखके इन्दा फर्स्ट अपील फर्स्ट पील लिखके इस तरीके से आपको यह फाइल करना है ठीक ह अंक और बंदू किन्दा खरपर कें सब्सूर करना है थैकनों सब्सुन प्रहें पूपको भी करो दो इसके लावा हम अलग से और अदर कोचिंग के देते हैं जैसे की विए सक्सकी या विलोगिंग की व्लोगिंग की अड़ टैयली की वह सारी हमारी क्लासे चलते रहते तो उसका लिंक को पर दिस्क्रिप्शिंग में आपको लिंक मिल जाए क्या किस अब पताजिए कि आपके लिए ये वीडियो कितने हैलफ रही कि आपको इज एक केस्ट फाइल करना है जैसे कि अंसे डिर से में तो आपको help मिली कितने मिली और ये कोई help चाहिए तो आप उनसे service ले चकते हैं आपको अज के लिए इतना ही है वैंने टेप